हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ श्वेता सिंह। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बकरी पालन कर करोड़पति बनने वाले तेजस लेंगरे की प्रेरक कहानी। आगे बढ़ने से पहले ये बता दूँ कि अगर आप Business Ideas और technology के बारे में जानना चाहते हैं तो हमारे चैनल sweta tech tips को Subscribe करना मत भूलिए। सिर्फ दसवीं पास इस युवक ने बकरी पालन कर खड़ा किया करोड़ों का बिजनेस। जी हाँ, आज हम आपको एक ऐसे युवक की कहानी बताने जा रहे हैं जिसने बकरे बेचकर खड़ा किया करोड़ों का कारोबार। इस कारोबारी ने अपना सबसे चहेता बकरा गब्बर एक लाख रुपए में बेचा था। सांगली के बामनी गांव के रहने वाले तेजस लेंगरे ने 1999 में दसवीं की परीक्षा उत्तीर्ण की और आगे पढ़ने की जगह व्यवसाय शुरू करने का फैसला किया। कुछ बड़ा काम करने की मंशा लेकर तेजस ने सबसे पहले एक ऑटो ट्रांसपोर्ट का काम शुरू किया और यहीं से उनकी किस्मत पलट गई। तकरीबन एक साल तक अपने ऑटो में बकरे ढोने वाले तेजस ने आधुनिक बकरा पालन का व्यवसाय शुरू करने की सोची। तेजस के पास व्यवसाय शुरू करने के लिए पैसे नहीं थे। घर वालों के आर्थिक हालात इतने अच्छे नहीं थे कि वह एक बार 20 से पच्चीस हजार रुपये दे सके, लेकिन उन्होंने हिम्मत नहीं हारी और कुछ पैसे उधार लेकर अफ्रीकन बोअर प्रजाति की दो बकरियां खरीदकर अपने घर के पास महाकाली बकरा फार्म शुरू किया। कुछ ही सालों में तेजस का व्यवसाय चल पड़ा और उन्हें बड़ा मुनाफा होने लगा। फिलहाल तेजस के पास 250 से ज़्यादा बकरियां और बकरे हैं। इस व्यवसाय से उन्हें प्रति वर्ष 20 से 22 लाख रुपए का मुनाफा होता है। उनके गोबर से बनी खाद की किसानों में काफ़ी डिमांड है। तेजस को इस खाद से भी लाखों रुपए की आमदनी होती है। तेजस अपनी जानवरों को खास ट्रीटमेंट देते हैं। उन्हें दिन में तीन बार खाने के लिए घास दी जाती है। वज़न बढ़ाने के लिए प्रोटीन पाउडर को पानी में मिलाकर दिया जाता है। हर 21 दिनों के बाद बीमारियों से बचने के लिए इन्हें दवा और इंजेक्शन भी लगाए जाते हैं। फार्म में दुर्गंध कम करने के लिए खास तरह की घास भी बिछाई गई है। अफ्रीकन बोअर प्रजाति के 100 से ज़्यादा बकरे हैं, जिनका वज़न साल भर में 120 से 150 किलो तक पहुंच जाता है। ईद के दौरान तेजस के बकरों की बिक्री सत्तर हजार से एक लाख रुपए में होती है। बकरियां बेचने के लिए तेजस को मार्केट की ज़रूरत कभी नहीं पड़ी। व्यापारी और बकरी पालन शुरू करने वाले लोग तेजस के फार्म पर पहुंचकर इन्हें खरीदते हैं। कभी-कभी ग्राहकों को महीनों तक इंतज़ार भी करना पड़ता है। तो दोस्तों, तेजस लेंगरे की कहानी से हमें यही सीख मिलती है कि जिस व्यक्ति में सफलता के लिए आशा और आत्मविश्वास है, वही व्यक्ति उच्च शिखर तक पहुंचते हैं।
उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना मत भूलिए। अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए ताकि मेरे नए वीडियो के अपलोड्स की जानकारी आपको मिलती रहे। जिन्होंने मेरा चैनल पहले से सब्सक्राइब कर लिया है उनका बहुत बहुत धन्यवाद मुझे सपोर्ट करने के लिए। मैं आपसे फिर मिलूंगी एक नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Thanks for watching my video. Bye.